दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा आयोजित टीजीटी सामाजिक विज्ञान के लिए महत्वपूर्ण भूगोल खंड, जो आपके आगामी टीजीटी सामाजिक विज्ञान और पीजीटी यानी प्रवक्ता परीक्षा भूगोल के लिए बहुत ही उपयोगी है। इस प्रैक्टिस सेट में उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया गया है जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए संभावित और महत्वपूर्ण है। दोस्तों आज हम इसका पहला प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों आज की प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है वो देखिए। यह तथ्य कि ग्रह सूर्य के चारों ओर वृत्तों में नहीं बल्कि दीर्घ वृत्तों में घूमते हैं, ये सबसे पहले किसने प्रदर्शित किया था? ऑप्शन है आपके कापरनिकस, गैलीलियो, प्लेटो या फिर जोहानस केपलर। तो सही उत्तर है जोहानस केपलर, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों सबसे पहले जोहानस केपलर ने स्पष्ट किया था कि ग्रह यानी प्लैनेट्स जो होते हैं वो सूर्य की परिक्रमा दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में करते हैं और उसने सूर्य को ग्रहीय कक्षा का केंद्र माना था। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रदीप्त वृत्त यानी सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन किसे कहा जाता है? तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करता है। दोस्तों देखिए, प्रदीप्त वृत्त जो है ये सूर्य, आप जानते हैं कि पृथ्वी का आकार जो है गोले के समान है, इसलिए एक समय में केवल इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्त वृत्त या फिर सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन कहा जाता है। तो याद रखिए, प्रदीप्त वृत्त ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करता है उसे कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किसी सतह का एल्बिडो सर्वाधिक होता है? देखिए, ताज़ा गिरी बर्फ, घने बादल, पुरानी बर्फ या मिट्टी गहरे रंग की। तो आपको बताना है किस सतह का एल्बिडो सबसे अधिक होता है। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, ताज़ा गिरी बर्फ का। दोस्तों परावर्तन प्रक्रिया से प्रभावित होकर सूर्यातप की मात्रा जो पृथ्वी सतह या वायुमंडल में जो नहीं रुकती है, ये शून्य में लौट जाती है। इस परावर्तित सूर्यातप को एल्बिडो कहा जाता है। और इसमें ताज़ा गिरा बर्फ जो है 80 से 90% परावर्तित करती है, घने बादल 70 से 80%, पुरानी बर्फ 50 से 60% और काली मिट्टी 8 से 14%। तो सही उत्तर है दोस्तों, देखिए सबसे अधिक एल्बिडो ताज़ा गिरी बर्फ का होता है।
अगला प्रश्न देखते हैं, आइसोथर्म एक काल्पनिक रेखा है जो उन सतहों को जोड़ती है। दोस्तों आइसोथर्म समान तापमान वाले जो है सतहों को जोड़ती है। तो याद रखिए आइसोथर्म समान तापमान वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा होती है। इसके अलावा याद रख लीजिए आइसोबार। दोस्तों आइसोबार समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा है। आइसोहेलाइन जो होता है ये समान लवणता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा है। आइसोहेल ये सूर्यातप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा है। और एक है आइसोहाइट, ये वर्षा की समान मात्रा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा है। तो याद कर लीजिए आइसोथर्म समान तापमान वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन है देखिए, कोरियालिस बल पृथ्वी के घूर्णन का परिणाम है, कोरियालिस बल विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है, फेरल के नियमानुसार पवनें उत्तरी गोलार्ध में अपने गमन के मार्ग से बाईं ओर विक्षेपित हो जाती हैं और पवन का वेग ब्यूफोर्ट स्केल के द्वारा मापा जाता है। तो सही उत्तर है दोस्तों सही नहीं है आपका, तो उत्तर है ऑप्शन सी आपका सही नहीं है, क्योंकि फेरल के नियम के अनुसार जो इसने पवनों संबंधी पवन के दिशा संबंधी नियम दिया था उसके अनुसार उत्तरी गोलार्ध में जो हवाएं चलती हैं वे सीधी न चलकर अपने दाहिने ओर घूम जाती हैं या विक्षेपित हो जाती हैं। और यहाँ पर दिया है कि फेरल के नियमानुसार पवनें उत्तरी गोलार्ध में अपने गमन मार्ग से बाईं ओर, तो ये आपका सही नहीं है। तो फेरल का नियम दोस्तों पवनों की दिशा से संबंधित था, जिसमें वो कहता है कि उत्तरी गोलार्ध में जब हवाएं चलती हैं तो वो सीधी नहीं चलती बल्कि अपने दाहिनों ओर घूमती हुई आगे बढ़ती हैं, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में जो हवाएं हैं अपनी बाईं ओर घूमती हुई आगे बढ़ती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तर ध्रुवीय ज्योति जिसको कि अरोरा बोरियालिस कहा जाता है, ये उत्पन्न होती है कहाँ पर? ऑप्शन है बाह्य मंडल, आयन मंडल, ओजोन मंडल या फिर समताप मंडल। तो सही उत्तर है कोरिया दोस्तों उत्तर ध्रुवीय प्रकाश या जिसको अरोरा बोरियालिस कहा जाता है, और एक होता है दक्षिणी ध्रुव प्रकाश जिसको अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहा जाता है, ये घटना बाह्य मंडल में घटित होती है। तो सही उत्तर है आपका ऑप्शन ए बाह्य मंडल। और वास्तव में देखिए अरोरा दोस्तों ये ब्रह्मांडीय चमकते प्रकाश होते हैं जिनका निर्माण चुंबकीय तूफान के कारण सूर्य की सतह से विसर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉन तरंगों से होता है। तो उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश या उत्तरी ध्रुवीय ज्योति जिसको अरोरा बोरियालिस कहा जाता है, ये बाह्य मंडल में उत्पन्न होती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है कहाँ पर? ऑप्शन है देखिए, भूपर्पटी में, मेंटल में, बाह्य क्रोड में या आंतरिक क्रोड में। तो सही उत्तर है दोस्तों, देखिए ये जो प्रश्न है कि पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है, तो ऑप्शन बी आपका सही है, मेंटल में। दोस्तों मेंटल में जो है पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है। देखिए क्रस्ट के नीचे मोहो असंबद्धता से लगभग 2900 किलोमीटर की गहराई तक मेंटल, जिसका अर्धव्यास 6317 किलोमीटर है, इसके आधे से कम है। लेकिन पृथ्वी के समस्त आयतन का तिरासी प्रतिशत और द्रव्यमान का अड़सठ प्रतिशत भाग आपका मेंटल में निहित है। तो इसलिए पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान मेंटल में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन बालू पत्थर के रूपांतरण से निर्मित है? ऑप्शन है स्लेट, क्वार्टजाइट, संगमरमर और क्वार्ट्ज। तो सही उत्तर है आपका ऑप्शन बी क्वार्ट्जराइट। दोस्तों क्वार्ट्जराइट का निर्माण बलुआ पत्थर या सैंडस्टोन के रूपांतरण से होता है। इसमें क्वार्ट्ज खनिज पाया जाता है और ये अत्यधिक कठोर शैल होता है। दोस्तों कुछ कायांतरित शैलों के बारे में जान लेते हैं। चूना पत्थर मौलिक शैल है, इसका कायांतरित रूप संगमरमर होता है। कोयले का कायांतरित रूप ग्रेफाइट है और ग्रेनाइट का कायांतरित रूप ग्रेनाइट नीस होता है। बेसाल्ट और रो, रोयालाइट का कायांतरित रूप शिष्ट होता है। तो याद रखिए बालू पत्थर के रूपांतरण से निर्मित होता है क्वार्ट्जराइट। अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी किस पेटी में पाए जाते हैं? तो सही उत्तर है विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी परिप्रशांत पेटी में पाए जाते हैं। दोस्तों परिप्रशांत महासागरीय मेखला में सर्वाधिक ज्वालामुखी पाए जाते हैं और दुनिया के लगभग दो तिहाई भाग प्रशांत महासागर के दोनों तटों में ज्वालामुखी क्षेत्र हैं यहाँ पे। और ज्वालामुखी की इस श्रृंखला को प्रशांत महासागर का ज्वालावृत्त या फायर रिंग ऑफ पैसिफिक भी कहा जाता है। तो परिप्रशांत पेटी में विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, लेबेनसरम। देखिए एक महत्वपूर्ण है, लेबेनसरम की संकल्पना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई है? तो दोस्तों लेबेनसरम क्या होता है? लेबेनसरम ऐसा भौगोलिक क्षेत्र है जिसमें जीवित जीव विकसित होते हैं या रहते हैं। इसे संक्षेप में जैविक स्थान या लिविंग स्पेस कहा जाता है। तो सही उत्तर है लेबेनसरम की संकल्पना रेटजल के द्वारा प्रस्तुत की गई थी। तो सही उत्तर लेबेनसरम की संकल्पना के प्रतिपादक रेटजल हैं दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, कहीं कोई अनिवार्यता नहीं है, सर्वत्र संभावनाएं हैं, ये कथन किसका है? तो ऑप्शन है यल फ्रेबे का, विडाल डी ला ब्लास का, ग्रिफिथ टेलर का या जीन बुन्स का। तो सही उत्तर है कहीं कोई अनिवार्यता नहीं है, सर्वत्र संभावनाएं हैं, ये कथन एल फ्रेबे का है।
दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं कि प्रादेशिक भूगोल भूगोल का क्रोड है, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है दोस्तों, प्रादेशिक भूगोल भूगोल का क्रोड है, ये ब्लांस का कथन है। देखिए, ब्लांस प्रादेशिक भूगोल का क्रोड मानते थे। उन्होंने प्रादेशिक अध्ययन पर बल देते हुए बताया कि इसके अंतर्गत किसी प्रदेश के भौतिक, ऐतिहासिक, राजनैतिक और आर्थिक तत्वों के प्रभावों को स्पष्ट करना जरूरी है। मानव भूगोल के सिद्धांत 1921 और फ्रांस का भूगोल ब्लांस की महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। अगला प्रश्न है, भारत में महासागरीय तट वाले राज्यों की कुल संख्या कितनी है? ऑप्शन देखिए सात, आठ, नौ या छः। तो सही उत्तर है भारत में महासागरीय तट वाले राज्यों की संख्या नौ है। दोस्तों, इसके अलावा चार केंद्र शासित प्रदेश भी तटीय सीमा को स्पष्ट करते हैं। तटीय राज्यों में देखिए गुजरात, गोवा, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश हैं। इसके अलावा तटीय केंद्र शासित प्रदेशों में आप जानते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह, पुडुचेरी, दमन दीव और लक्षद्वीप हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, कश्मीर घाटी किसके किसके बीच है? तो सही उत्तर है कश्मीर घाटी पीर पंजाल और जास्कर श्रेणियों के मध्य स्थित है। याद रखिए, कश्मीर घाटी जास्कर और पीर पंजाल श्रेणी के मध्य स्थित है। कश्मीर घाटी की उत्तरी सीमा जास्कर श्रेणी और दक्षिणी सीमा पीर पंजाल श्रेणी के द्वारा निर्मित होती है। अगला प्रश्न है, भारत में किस मृदा का विस्तार सर्वाधिक है? ऑप्शन देखिए, शुष्क मृदा, लाल और पीली मृदा, जलोढ़ मृदा और लैटराइट मृदा। तो सही उत्तर है दोस्तों, भारत में जलोढ़ मृदा का विस्तार सर्वाधिक है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, जलोढ़ मृदा देश के चौदह दशमलव दो पाँच लाख वर्ग किलोमीटर यानी कुल क्षेत्र के तिरालीस दशमलव चार प्रतिशत क्षेत्र पर विस्तृत है और जलोढ़ मृदा में फास्फोरस, पोटास और चूना प्रमुखता से मिलता है। और इसमें दोस्तों पोटास और चूना तो प्रमुखता से मिलता है, लेकिन फास्फोरस, नाइट्रोजन और जीवांश की कमी होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, महासागर की सतह पर किसी निश्चित स्थान पर दो क्रमिक ज्वारों के घटित होने में समय अंतराल कितना होता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, ज्वार भाटा जो है चंद्रमा और सूर्य की आकर्षण गतियों के कारण उत्पन्न होते हैं और पृथ्वी पर प्रत्येक स्थान पर 12 घंटे 26 मिनट। देखिए ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है, 12 घंटे 26 मिनट के बाद ज्वार और ज्वार के 6 घंटे 13 मिनट के बाद भाटा आता है, इसलिए विकल्प बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महासागर की खड़ी काट में तीव्र लवणता परिवर्तन के क्षेत्र के रूप में किसे जाना जाता है? तो उत्तर है दोस्तों हेलोक्लाइन को। देखिए हेलोक्लाइन दोस्तों महासागरीय जल के 300 मीटर से 1000 मीटर की गहराई तक लवणता में परिवर्तन तीव्र होता है और इस परत को हेलोक्लाइन कहा जाता है। महासागरीय जल की औसत लवणता 35 प्रति हजार होती है।
अगला प्रश्न देखते हैं, कार्ल्सबर्ग कटक या कार्ल्सबर्ग रिज इसकी अवस्थिति कहाँ पर है? ऑप्शन है अरब सागर, लाल सागर, बंगाल की खाड़ी या फिर फारस की खाड़ी। तो सही उत्तर है दोस्तों कार्ल्सबर्ग कटक, ये अरब सागर में स्थित है। कार्ल्सबर्ग कटक भारतीय केंद्रीय कटक का उत्तरी हिस्सा है जो अफ्रीकन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियाई प्लेट के साथ एक अपसारी विवर्तनिकी प्लेट सीमा है। ये अरब सागर में स्थित सक्रिय भूकंप वाला क्षेत्र है। तो याद रखिए कार्ल्सबर्ग कटक आपका अरब सागर में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सुमेलन करना है, आप, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर देखिए, पनामा नहर, मैक्सिको की खाड़ी और प्रशांत महासागर सुमेलित नहीं है। स्वेज नहर, लाल सागर और अरब सागर ये भी सुमेलित नहीं है। और कील नहर, बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर सुमेलित है। तो आपसे पूछा है कौन सुमेलित नहीं है, तो केवल एक और दो सुमेलित नहीं है। आपके लिए यहाँ पर दोस्तों प्रश्न है कि पनामा नहर और स्वेज नहर इनको जोड़ने वाले सागर कौन से हैं। तो याद कर लीजिए, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि पनामा नहर और स्वेज नहर ये जो है इनका जो सुमेलन है इसमें गलत दिया है। आपको स्वेज नहर और पनामा नहर को बताना है कि किसके किसके बीच या किन सागरों के बीच स्थित हैं। अगला प्रश्न है कि तापमान प्रतिलोपन के लिए आदर्श परिस्थितियाँ कौन सी हैं। देखिए, एक है मेघाच्छन्न आकाश, देखिए मेघाच्छन्न आकाश, तेज हवाएँ, जाड़े की लंबी रात या ठंडी शुष्क हवा। तो आपको इसके बाद ऑप्शन दिए गए हैं। तो दोस्तों सही उत्तर है आपका तीन और चार, यानी जाड़े की लंबी रात और ठंडी शुष्क हवा, ये तापमान प्रतिलोपन के लिए आदर्श परिस्थितियाँ हैं। दोस्तों सामान्य रूप से देखा जाए तो क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में साढ़े छः डिग्री सेल्सियस प्रति एक हज़ार मीटर की दर से घटता है, जिसको सामान्य पतन दर कहते हैं। लेकिन कभी-कभी होता है कि इस सामान्य नियम के विपरीत तापमान बढ़ता हुआ दिखाई देता है, जिसे तापीय विलोमता कहते हैं। तापीय प्रतिलोमन के लिए जो है दोस्तों आवश्यक दशाएं कौन-कौन सी होती हैं? शीतकालीन लंबी रातें, स्वच्छ आकाश, ठंडी और शुष्क वायु, शांत वायु और हिमावतरित धरातल। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा जाड़े की लंबी रात और ठंडी शुष्क हवा। अगला प्रश्न है, विषुवत वृत्त के समीप अपेक्षाकृत लवणता कम होने के कारणों में क्या शामिल है? देखिए, भारी वर्षा, उच्च सापेक्षिक आर्द्रता, मेघाच्छन्न आकाश या डोल ड्रम की स्थिति। तो सही उत्तर है विषुवत वृत्त के समीप अपेक्षाकृत लवणता कम होने के कारणों में ये सभी परिस्थितियां उत्तरदायी हैं।
दोस्तों, विषुवत वृत्त के समीप लवणता कम है और ये सभी विकल्प इसमें समाहित है, क्योंकि विषुवत वृत्त के पास उच्च वाष्पीकरण होता है, वर्षा जल की प्राप्ति अधिक होती है और इस कारण यहाँ लवणता कम होती है। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो के साथ सुमेलन कराना है। देखिए, लानोज लानोज जो है इसका सुमेलन हो जाएगा वेनेजुएला से, ये घास के प्रकार हैं। प्रेयरीज प्रेयरीज यूएसए में हैं। पंपास दोस्तों आप जानते हैं अर्जेंटीना और उरुग्वे में, और डाउन्स जो हैं ये डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में घास के मैदान हैं। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा दो, तीन, चार और एक। तो ऑप्शन में देख लेते हैं दो, तीन, चार, एक, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग निम्नलिखित वैज्ञानिकों में सबसे पहले किसने किया था? ऑप्शन है E P Odum, Frederick Clement, A G Tansley या फिर चार्ल्स सदरलैंड। तो सही उत्तर है पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सबसे पहले ए जी टांसले ने किया था। दोस्तों 1935 में ए जी टांसले द्वारा सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र या इकोसिस्टम की संकल्पना प्रस्तुत की गई थी। ए जी टांसले के अनुसार पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तंत्रों की एक विशेषता होती है जिसकी रचना जैविक और अजैविक घटकों से होती है। दोस्तों याद रखिए, पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1865 में रिटर के द्वारा किया जाता, किया गया था। तो पारिस्थितिकी शब्द सबसे पहले रिटर के द्वारा प्रयोग किया गया था, लेकिन पारिस्थितिकी तंत्र या इकोसिस्टम ए जी टांसले द्वारा 1935 में प्रतिपादित किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त कौन है? ऑप्शन है शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी और अपघटक। तो देखिए पारिस्थितिकी तंत्र में दोस्तों आहार श्रृंखला में जो है सामान्य रूप से चार या पांच पोषण के स्तर होते हैं। इसमें सर्वाहारी जो है उच्चतम पोषण स्तर पर उपस्थित होता है। जैसे हरे पौधे उत्पादक होते हैं, ये पहले पोषण स्तर पर होते हैं। शाकाहारी जिसको प्राथमिक उपभोक्ता कहा जाता है दूसरे पोषण स्तर पर। मांसाभक्षी या मांसाहारी द्वितीय उपभोक्ता होते हैं, इनको तृतीय पोषण स्तर पर रखा जाता है। शीर्ष मांसाहारी जो तृतीयक उपभोक्ता होते हैं ये चौथे पोषण स्तर पर होते हैं और सर्वाहारी जो है ये चतुर्थक उपभोक्ता होते हैं, इनको पांचवें पोषण स्तर पर रखा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जीव भार का पिरामिड किस पारिस्थितिकी तंत्र में उलट होता है? ऑप्शन है वन, तालाब, घासी स्थल या शुष्क स्थल। तो सही उत्तर है दोस्तों देखिए जीव भार का पिरामिड तालाब में उलट होता है। देखिए दोस्तों होता यह है कि पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न स्तरों में प्रति इकाई क्षेत्र में उपस्थित जीव भार के रेखा चित्र निरूपण को जीव भार का पिरामिड कहा जाता है।
स्थल में जो पारिस्थितिकी तंत्र होते हैं वहाँ पे जीव भार का पिरामिड सीधा होता है, लेकिन जलीय पारिस्थितिकी तंत्र जैसे तालाब में जीव भार का पिरामिड उल्टा होता है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे पुराना या प्रथम जल विद्युत स्टेशन कौन है? ऑप्शन देखिए, खोपोली, पाइकारा, मेटूर या फिर सिद्राबाग। तो सही उत्तर है दोस्तों, भारत में जल विद्युत संयंत्र की स्थापना सबसे पहले याद कर लीजिए सन अठारह सौ सत्तानवे, 1897 में पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग के निकट सिद्रापोंग या सिद्राबाग में की गई थी। तो याद कर लीजिए ऑप्शन डी सिद्राबाग या सिद्रापोंग जो है भारत का प्रथम जल विद्युत स्टेशन है। लेकिन दूसरा जल विद्युत संयंत्र 1902 में कर्नाटक के शिव समुद्रम में लगाया गया था, जो कावेरी नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूची एक का सुमेलन सूची दो से करना है। खाद्य उत्पादन में वृद्धि ये हरित क्रांति से संबंधित है। दुग्ध उत्पादन को श्वेत क्रांति से जोड़ा जाता है। मत्स्य उत्पादन को दोस्तों नीली क्रांति कहा जाता है और उर्वरक उत्पादन भूरी क्रांति के रूप में जानी जाती है। तो सही आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए एक तीन दो चार। खाद्य उत्पादन हरित क्रांति, दुग्ध उत्पादन का संबंध श्वेत क्रांति से है, मत्स्य उत्पादन नीली क्रांति और उर्वरक उत्पादन भूरी क्रांति से है। इसके अलावा दोस्तों येलो रिवोल्यूशन या पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से, लाल क्रांति मांस और टमाटर उत्पादन से, काली क्रांति पेट्रोलियम और कच्चा तेल उत्पादन से है। अगला प्रश्न देखते हैं, तालचेर एक प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों तालचेर जो है ओडिशा में स्थित है। अगला प्रश्न है, महासागरों के अत्यधिक गहरे भागों में जमा होने वाले पदार्थ को क्या कहा जाता है? तो सही उत्तर है ऊज। दोस्तों गहरे महासागरीय क्षेत्रों में मिलने वाले जमाओं को ऊज कहा जाता है। चूना और सिलिका के आधार पर ऊज जो होते हैं एक चूना प्रधान होते हैं और दूसरे सिलिका प्रधान होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सी ठंडी धारा नहीं है? कनारी, बेंगुला, ओयोसियो और अगुलहास। ये दोस्तों सामाजिक विज्ञान टीजीटी भूगोल के अंतर्गत ही नहीं बल्कि जीएस या सामान्य अध्ययन के लिए भी बहुत उपयोगी प्रश्न है। ये प्रश्न, ऐसे प्रश्न सामान्य अध्ययन के अंतर्गत भी पूछे जाते हैं कि कौन सी धारा ठंडी धारा नहीं है या कौन सी धारा गर्म धारा है। तो सही उत्तर है दोस्तों अगुलहास धारा ठंडी धारा नहीं है। अगुलहास हिंद महासागर में आप जानते हैं दक्षिण अफ्रीका और मेडागास्कर के बीच उत्तर से दक्षिण में प्रवाहित होने वाली गर्म जलधारा है। कनारी जलधारा क्या है? कनारी जलधारा उत्तरी अटलांटिक महासागर की एक ठंडी धारा है। बेंगुला धारा दोस्तों दक्षिणी अटलांटिक महासागर में जो है ये एक ठंडी जलधारा है। और आयोसियो या जिसको कि क्यूराइल जलधारा कहते हैं ये उत्तरी महासागर की, उत्तरी प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है। तो कनारी, बेंगुला और ओयोसियो ये ठंडी जलधाराएं हैं। अगुलहास ठंडी जलधारा नहीं है, यानी गर्म जलधारा है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन उल्का पिंड का सर्वोत्कृष्ट वर्णन करता है? तो सही उत्तर है, एक उल्का पिंड अंतरिक्षीय पिंडों का एक भाग होता है जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं और अपने बड़े आकार के कारण ये पूरी तरह से वायुमंडल में नष्ट हुए बिना पृथ्वी पर गिरते हैं। तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। उल्का पिंड का सर्वोत्कृष्ट वर्णन ये है कि अंतरिक्षी पिंडों का वह भाग जो पूरी तरह से नष्ट हुए बिना पृथ्वी पर गिर जाता है। अगला प्रश्न है, यदि पृथ्वी की घूर्णन गति न हो तो इसका क्या परिणाम होगा? तो देखिए, सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं होगा, सही है। दिन और रात्रि चक्र नहीं होगा और केवल एक ऋतु होगी, ये सही नहीं है। दोस्तों, यदि पृथ्वी की घूर्णन गति नहीं होगी तो देखिए पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण ही दिन रात होते हैं और इसके अलावा सूर्योदय और सूर्यास्त भी नहीं होगा। तो कुल मिलाकर देखिए इसमें दो सही हैं, कथन एक और दो सही हैं, यानी पृथ्वी पर घूर्णन गति न हो तो इसका परिणाम ये होगा कि सूर्योदय और सूर्यास्त नहीं होगा और दूसरा दिन रात्रि का चक्र नहीं होगा। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो 180 डिग्री देशांतर है, ये अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से थोड़ा विचलित है, जिससे यह क्या है, ये क्यों विचलित है, इसका कारण आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से थोड़ा विचलित है और इस रेखा को स्थल भाग से दूर रखा गया है ताकि एक ही देश में रहने वाले लोगों को कोई असुविधा न हो। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है किसी देश के बीच से होकर निकलती है तो उसके दोनों तरफ वाले देशों को एक ही दिन में दो अलग-अलग तिथियां माननी पड़ती हैं, इसे उनको असुविधा होती है। तो सही उत्तर है इसमें देखिए, समान प्रशासन के अंतर्गत द्वीपीय समूहों को विभाजित नहीं करती हैं। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से थोड़ा विचलित है ताकि किसी एक द्वीप समूह या स्थलीय भाग को कोई असुविधा न हो दिन और तिथि के बारे में। अगला प्रश्न है दोस्तों, गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी किसके मध्य पाया जाता है? तो दोस्तों गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी या असंबद्धता मेंटल और क्रोड के बीच पाया जाता है। ये असंबद्धता पृथ्वी में 2900 किलोमीटर की गहराई पर है। तो याद रखिएगा गुटेनबर्ग जो है जीएमसी याद कर लीजिए, जीएमसी गुटेनबर्ग असंबद्धता मेंटल और क्रोड के बीच है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन साक्ष्य महाद्वीपीय विस्थापन की पुष्टि नहीं करता है? ऑप्शन है आपके, देखिए पूरा चुंबकत्व, तापीय संकुचन, ज्वारीय तल या सागर नितल प्रसरण। तो सही उत्तर है तापीय संकुचन। दोस्तों तापीय संकुचन जो है ये महाद्वीप और महाद्वीपीय बेसन की उत्पत्ति से संबंधित है, न कि कॉन्टिनेंटल शिफ्ट से। तो याद कर लीजिए महाद्वीपीय विस्थापन की पुष्टि जो नहीं करता है वो है तापीय संकुचन सिद्धांत।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा अंक विश्व की प्रमुख टेक्टोनिक प्लेटों की सही संख्या को दर्शाता है? ऑप्शन है आपके छः, सात, आठ और नौ। आपको बताना है कि मुख्य टेक्टोनिक प्लेटें कितनी हैं। तो सही उत्तर है दोस्तों मुख्य टेक्टोनिक प्लेटें सात हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों National Geographic Society Washington DC के कार्टोग्राफिक विभाग के अनुसार बृहद प्लेटों की संख्या सात और लघु प्लेटों की संख्या सोलह है। तो याद रखिए मुख्य प्लेटें, मुख्य टेक्टोनिक प्लेटों की संख्या सात है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित भू आकृतिक प्रक्रियाओं में किसके द्वारा अंडों की टोकरी जैसी स्थलाकृति बनाई जाती है? तो सही उत्तर है हिमनद कार्य। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों हिमनद के निक्षेपणात्मक और स्थल रूपों में ड्रमलिन एक महत्वपूर्ण स्थल रूप है, जिसका आकार देखने में उल्टी नाव या अंडों की टोकरी की तरह लगता है। अगला प्रश्न है, पेंक के अनुसार अपरदन चक्र की अंतिम अवस्था को क्या कहा जाता है? तो सही उत्तर है दोस्तों पेंक के अनुसार अपरदन चक्र की अंतिम अवस्था को इंड्रम्फ कहा जाता है। तो याद रखिए अपरदन चक्र की अंतिम अवस्था पेंक के अनुसार इंड्रम्फ अवस्था कहलाती है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत की ऊंचाई कितनी है? तो सही उत्तर है ओजोन परत दोस्तों वायुमंडल में 15 से 60 किलोमीटर की ऊंचाई पर समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर के निचले हिस्से में पाई जाती है, लेकिन परत के रूप में इसका सर्वाधिक संकेंद्रण 20 से 25 किलोमीटर की ऊंचाई के बीच पाया जाता है। और दोस्तों आप जानते हैं कि ओजोन परत सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी विकिरण से हमारी रक्षा करती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नांकित स्थानीय पवनों में किसे हिमभक्षी या स्नो ईटर कहा जाता है? ऑप्शन है चिनूक, सिराको, हरमट्टन या खमसिन। तो सही उत्तर है दोस्तों राकी पर्वत के पूर्वी ढालों के सहारे चलने वाली शुष्क और गर्म स्थानीय हवाओं को संयुक्त राज्य अमेरिका में चिनूक कहा जाता है। और मुख्य रूप से ये हवाएं शीत ऋतु में चलती हैं और इसमें तापमान के अचानक वृद्धि के कारण प्रेयरी के मैदान पर शीतकालीन ऋतु में पाए जाने वाली बर्फ अचानक पिघल जाती है, इसलिए इन हवाओं को यहाँ पे हिमभक्षी या स्नो ईटर के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ट्रक खेती एक विशेष प्रकार की खेती होती है, किसकी? चाय की, ट्रकों की, गेहूं की या सब्जियों की? तो दोस्तों ट्रक फार्मिंग का संबंध जो है व्यापारिक स्तर पर सब्जियों के उत्पादन से है। अगला प्रश्न है, वाणिज्यिक खेती की विशेषताएं कौन सी हैं? तो सही उत्तर है वाणिज्यिक खेती के अंतर्गत दोस्तों कमर्शियल जो क्रॉपिंग या कमर्शियल फार्मिंग होती है, इसके अंतर्गत किसान बाजार के लिए फसलों को उगाते हैं। वाणिज्यिक कृषि में किसान बाजार के लिए फसलों को उगाते हैं और वाणिज्यिक कृषि में उन क्षेत्रों में खेती की जाती है जहां जनसंख्या विरल हो और कृषि के लिए बहुत बड़े मैदानी भूभाग उपलब्ध हों।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सा देश चावल क्रांति की भूमि के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है चीन, भारत, जापान और फिलीपींस। तो सही उत्तर है दोस्तों फिलीपींस, ऑप्शन डी। चावल के उन्नत बीजों का विकास सर्वप्रथम फिलीपींस में हुआ और इस कारण से इसे चावल की क्रांति भूमि कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, तृतीयक आर्थिक प्रक्रियाओं को शामिल किया जाता है, यानी टर्शियरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो हैं इनको शामिल किया जाता है। इसमें क्या-क्या चीज़ों को? कृषि, निर्माण, सेवाएं और व्यापार। तो सही उत्तर है दोस्तों, प्राथमिक क्रियाओं में आप जानते हैं कृषि, पशुपालन, मत्स्यन है। द्वितीयक क्रियाओं में विनिर्माण और प्रसंस्करण है। तृतीयक क्रियाओं में सेवा क्षेत्र आता है जिसमें परिवहन, संचार, व्यापार और सेवाएं हैं। और अब एक नया चतुर्थक क्रियाओं वाला क्षेत्र भी हो गया है जिसमें अनुसंधान और विकास, उच्च स्तर की पेशेवर और प्रशासनिक सेवाएं हैं। तो सही उत्तर है तृतीयक क्षेत्र की सेवाएं जो हैं, इसमें तृतीयक क्षेत्र की आर्थिक क्रियाएं, सेवा और व्यापार। तो सही उत्तर है ऑप्शन तीन और चार जो हैं ये तृतीयक क्षेत्र की क्रियाओं में शामिल हैं। अगला प्रश्न है कौन सा सही नहीं है? तो आपको बताना है कि इसमें कौन सा सही नहीं है। दोस्तों देखिए, इग्लू जो है एस्किमो द्वारा बर्फ से बनाया गया अर्धगोलाकार घर होता है, ये सही सुमेलित है। इसके अलावा युर्त जो होता है मध्य एशिया के किर्गीज जो है कालमुख और कज्जाक द्वारा पशुओं की खालों से निर्मित अस्थायी मानव आवास है। और मसाई, मसाई दोस्तों ये क्राल मसाई जनजाति के द्वारा निर्मित झोपड़ियों को कहा जाता है। और देखिए बद्दू, बद्दू दोस्तों ये जो है अरब के मरुस्थल में रहने वाली जनजाति है और इसका किबिटिका से कोई संबंध नहीं है। तो सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन डी आपका सही सुमेलित नहीं है, अन्य तीन ऑप्शन सही सुमेलित हैं। अगला प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में पूछा है, यूरोप का प्रमुख मत्स्यन क्षेत्र डागर बैंक कहाँ उपस्थित है या कहाँ अवस्थित है? तो सही उत्तर है दोस्तों देखिए डागर बैंक है उत्तरी सागर में स्थित है। दोस्तों Grand Bank, George Bank, Saint Pierre Bank और उत्तरी पश्चिमी अटलांटिक महासागरीय मध्य मत्स्य क्षेत्र के केंद्र हैं। और देखा जाए तो उत्तरी पूर्वी अटलांटिक महासागरीय मत्स्य क्षेत्र के अंतर्गत उत्तरी सागर संसार में सबसे बड़ा मछली उत्पादक क्षेत्र है। यहाँ डागर बैंक और ग्रेट फिशर बैंक मुख्य मत्स्य स्थल हैं। तो उत्तरी सागर में डागर बैंक और ग्रेट फिशर बैंक पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, क्रिवाय राग का संबंध जो है प्रसिद्ध लौह औद्योगिक क्षेत्र है, कहाँ पर स्थित है? तो सही उत्तर है क्रिवाय राग यूक्रेन का प्रमुख लौह अयस्क उत्पादन क्षेत्र है।
अगला प्रश्न है, जनगणना से संबंधित है। जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर का अंतराल कितना है, आपको बताना है। तो दोस्तों, पहले तो आपको पुरुष साक्षरता और महिला साक्षरता याद होनी चाहिए। तो देखिए, पुरुष साक्षरता दर 2011 की जनगणना के अनुसार बयासी दशमलव एक चार प्रतिशत है, महिला साक्षरता दर पैंसठ दशमलव चार छः प्रतिशत है और दोनों का अंतर सोलह दशमलव छः आठ प्रतिशत हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित द्वीपों के युग्मों में से कौन सा एक 10 अंश जलमार्ग या 10 डिग्री चैनल जो है इसके द्वारा आपस में पृथक किया जाता है? तो सही उत्तर है 10 डिग्री जलमार्ग एक संकीर्ण जलीय भाग है और ये बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार द्वीप समूह के लिटिल अंडमान और कार निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। तो सही उत्तर है अंडमान और निकोबार यानी लिटिल अंडमान और कार निकोबार द्वीपों को अलग करता है 10 डिग्री चैनल। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व प्रसिद्ध कांगड़ा और कुल्लू घाटी कहाँ पर स्थित है? तो सही उत्तर है दोस्तों, विश्व प्रसिद्ध कांगड़ा और कुल्लू घाटी हिमाचल के दोस्तों मध्य हिमालय और लघु हिमालय में स्थित हैं। तो सही उत्तर आपका ऑप्शन डी, मध्य हिमालय या लघु हिमालय में हिमाचल प्रदेश की प्रसिद्ध कांगड़ा और कुल्लू घाटी स्थित हैं। दोस्तों ये क्षेत्र पहाड़ी नगरों के लिए जाना जाता है। इसके अलावा दोस्तों मसूरी, नैनीताल और रानीखेत जैसे पर्यटन स्थल भी ये लघु हिमालय के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, नदियों और सहायक नदियों का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखिए यहाँ पे गोदावरी, इंद्रावती सही है, गंगा, पेन गंगा ये सही नहीं है क्योंकि पेन गंगा दोस्तों गोदावरी की सहायक नदी है। इसके अलावा कृष्णा, भीमा और लूनी की सहायक सुकरी है। तो गोदावरी की सहायक इंद्रावती है, कृष्णा की भीमा है और लूनी की सुकरी है, जबकि पेन गंगा गंगा की सहायक नदी नहीं, गोदावरी की सहायक नदी है। तो ये सुमेलित नहीं है, आपका ऑप्शन बी सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, किसी झील के चारों ओर बसा गांव किस प्रतिरूप या मॉडल में आएगा? ऑप्शन देखिए, अरीय, निहारिका, नाभिकीय या तारा। तो सही उत्तर है दोस्तों, जब किसी जलाशय जैसे झील, तालाब आदि के चारों ओर जो है गृह बनाए जाते हैं तो बस्ती की आकृति निहारिका के समान हो जाती है। तो ऑप्शन बी आपका नेबुला या निहारिका के प्रतिरूप में जब किसी झील के चारों ओर गांव बसा हो तो उसको कहा जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, कारागांडा कोयला क्षेत्र कहाँ पर अवस्थित है? तो सही उत्तर है कारागांडा क्षेत्र कोयला अयस्क उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है, जो वर्तमान में कजाकिस्तान का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक क्षेत्र है।
अगला प्रश्न है, गन्ने के विकास के लिए उपयुक्त तापमान की सीमा कितनी होती है? तो सही उत्तर है दोस्तों 21 डिग्री से 27 डिग्री गन्ने के विकास के लिए उपयुक्त तापमान है, क्योंकि गन्ना उष्णकटिबंधीय आर्द्र भागों का पौधा होता है। अगला प्रश्न है, टेलीग्राफ पठार कहाँ पर स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, टेलीग्राफ पठार कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों टेलीग्राफ पठार जो है देखिए मध्य अटलांटिक कटक को भूमध्य रेखा के उत्तर में डॉल्फिन उभार और दक्षिण में चैलेंजर उभार कहते हैं। ग्रीनलैंड में दक्षिण में या ग्रीनलैंड के दक्षिण में इस कटक का नाम टेलीग्राफिक पठार है। तो याद रखिएगा टेलीग्राफिक पठार जो है उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस अक्षांशीय कटिबंध को जनसंख्या की गुत्थी के रूप में जाना जाता है? ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है और आगे भी संभावित है। दोस्तों किस अक्षांशीय कटिबंध को जनसंख्या की गुत्थी के रूप में जाना जाता है? तो उत्तर है 20 से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश को। दोस्तों विश्व की लगभग 50% से अधिक जनसंख्या 20 से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य निवास करती है। इस कारण इस कटिबंध को जनसंख्या की गुत्थी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, रेड इंडियन अथवा अमेरिकी इंडियन। देखिए रेड इंडियन अथवा अमेरिकी इंडियन किस प्रजाति के हैं? काकेसाइड प्रजाति, मंगोलायड प्रजाति, ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति या निग्रीटो प्रजाति। तो दोस्तों उत्तरी अमेरिका में रेड इंडियन के नाम से जाने वाली जनजाति मंगोलायड प्रजाति का एक समूह है। अमेरिकन रेड इंडियन प्रजाति के मनुष्यों के बाल कड़े, सीधे और काले होते हैं। त्वचा जो है पीलापन लिए भूरी और नेत्र भूरे रंग के होते हैं। चेहरा चौड़ा और ललाट सीधा होता है और इनके शरीर पर रोम जो होते हैं ये कम विकसित होते हैं, जो सब लक्षण मंगोलायड से मेल खाते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो सही उत्तर है जिम कार्बेट नेशनल पार्क। देखिए भारत में 1936 में दोस्तों 1936 में जिम कार्बेट नेशनल पार्क पहले राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की गई थी। इसका नाम पहले हैली नेशनल पार्क था और वर्तमान में जिम कार्बेट नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। तो सही उत्तर है भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। अगला प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक वन आच्छादित क्षेत्र हैं? तो दोस्तों वन आच्छादन का मतलब है कि क्षेत्रफल के आधार पर वनों का क्षेत्रफल किस राज्य में सर्वाधिक है? तो सही उत्तर है मध्य प्रदेश। दोस्तों मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल, दूसरे स्थान पर अरुणाचल, तीसरे पर छत्तीसगढ़ और चौथे पर ओडिशा है।
अगला प्रश्न है, स्थानांतरित खेती की अनिवार्य विशेषता क्या है? देखिए, फसलों की सघनता, खेतों का चक्र, एकल फसल और दोहरी फसल। आपको बताना है कि स्थानांतरित खेती की अनिवार्य विशेषता क्या है। तो दोस्तों, स्थानांतरित खेती जो है ये एक आदिम खेती है जिसमें दो तीन वर्ष के अंतराल पर खेतों को बदल दिया जाता है। तो सही उत्तर है इसमें खेतों का परिवर्तन या खेतों का चक्र होता है। और स्थानांतरित कृषि विश्व के विभिन्न भागों में है और इसको अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जैसे मलाया और इंडोनेशिया में इनको लदांग, फिलीपींस में कैंगीन, ब्राजील में रोका, जायरे में मासोले, श्रीलंका में चेना और म्यांमार में टोंगिया के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, स्थानीय खेती में खेतों का चक्र अपनाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक्मान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है? तो उत्तर है पारिस्थितिकी कर्मता। दोस्तों, पारिस्थितिकी कर्मता जो है, पारिस्थितिक कर्मता ये किसी केवल जीव के द्वारा ग्रहण किए गए स्थान का नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का वर्णन भी करता है। अगला प्रश्न और इस प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस प्रकार के वनों का विस्तार है? ऑप्शन है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, पर्वतीय वन या मैंग्रोव वन। तो सही उत्तर है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन जो है दोस्तों भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर विस्तृत हैं। तो ये था आज का प्रैक्टिस सेट जो मुख्य रूप से टीजीटी सामाजिक विज्ञान के भूगोल खंड के लिए और पीजीटी यानी प्रवक्ता परीक्षा के भूगोल विषय के लिए तैयार किया गया था। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और आपके आगामी परीक्षाओं में बहुत ही कामगर या आपके लिए उपयोगी होंगे। दोस्तों, इसके अलावा इस प्रैक्टिस सेट में कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के भूगोल खंड के लिए भी बहुत ही उपयोगी हैं, तो इसके लिए भी इस वीडियो का या इस प्रैक्टिस सेट का उपयोग किया जा सकता है। प्रैक्टिस सेट आपको कैसा लगा और आपका परफॉर्मेंस कैसा है परीक्षाओं के लिए, इसका आकलन करके हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।